आदानिय देखिए ये लोग देश की जिन संस्ताओं की मृत्ति की गोषणा करते हैं उन संस्ताओं का भाग्य चमक जाता है और मुझे विश्वास है कि ये जैसे देश को कोस्ते हैं लोगतंतर को कोस्ते हैं मेरा पक्का विश्वास है देश भी मजबुद होने वाला है लोगतंतर भी मजबुद वाला है और हम तो होने ही वाले है आधनियत देख जी यह वो लोग है जिने देश के सामर्थ पर विस्वात नहीं इन लोगों को देश के परिशन पर विस्वात नहीं है देश के पराकरम पर विस्वात नहीं कुछ दिन पहले मैंने कहा था कि हमारी सरकार के अगले टम में तीसरे टम में भारत दुनिया की तीसरी टॉप अर्थ वबस्ता बनेता है अधनिया देट जी आधनिया देट जी अधनिया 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 अब देश के भविश्य पर थोड़ा सा भी भरोसा होता जब हम ये क्लेम करते हैं कि हम आने वाले पांच साल में तीसरे टम में हम देश की एकोनोमी को तीसरे पर लाएंगे ते जिम्मेवार विपक्ष क्या करता वो सवाल पूसता सवाल पूसता अच्छा पे बताओ मिनुला जी बताओ कैसे करने वाले हो अच्छा मुदी जी बताओ कैसे करने वाले हो आप करोल में बताओ ऐसा करते हैं अब ये भी मुझे सिकाना पड़ रहा है लेकिन या या वो कुछ सुजाव दे सकते थे ये कुछ सुजाव दे सकते थे या फिर कहते हम चुनाओं में जन्ता के बीच जा करके बताएंगे कि ये तीसरे की बात करते हैं हम तो एक नंबर पर लेके आएंगे और ऐसे ऐसे लेके कुछ तो करते हैं लेकिन हमारे विपश्की तरासदी ये है और उनके राजरितिक विमर्ष पर गौर कीजिए कॉंग्रेस के लोग क्या कह रह थे अब देख्ये कितना कलपना दारीद रहा है इतने सालों तक सत्ता में रहने के बात भी क्या अनुभवता हीन बाते सुनने को मिल रहे है क्या कहते ये ये कहते है इसकी लग्स तक पहुंच रहे हैं करनों की जरूर ने ऐसे ही होने वाला है तीसरे नंबर को बता हूं मुझे लगता है कि इसी सोच के कारण वो सोते रहे इतने सालों तो अपने आप होने वाला है वो कहते हैं बिना कुछ किये तीसरे पहुंच जाएंगे और कॉंग्रेस की माने अगर सब कुछ और भी अपने आप ही हो जाने वाला है इसका मटलब है कॉंग्रेस के पास न नीती है न नियत है न वीजन है न वैश्विक अर्थववस्ता की समझ है और नहीं भारत के अर्थजगत के ताकत का पता और इसलिए सोयों सोयों कब हो जाएगा यही एक आदिन एक जिग जी यह वज़े है कि कॉंग्रेस के शांसन में भारत गरीबी और गरीबी को बढ़ाता गया 1991 में देश कंगाल होने की स्थिति में था कॉंग्रेस के सांसन कार में आर्थववस्ता दुनिया के क्रम में 10, 11, 12 इसके बीच में जोले खाती थी जोलती रही थी लेकिन 2014 के बार भारत ने टॉप पांच में अपनी जगह बना ली कॉंग्रेस के लोगों को लगता होगा कि इसको जादू से लकड़ी से हुआ है लेकिन मैं आज सदर को बताना चाहता हूं मानियत देक्षिए रिफॉर्म पर्फॉर्म एंड ट्रांस्फॉर्म एक निश्चित आयोजन प्लानिंग और कठोर परिश्रम परिश्रम की पराकाश्था और इसी की वज़े से आज देश इस मुकाम पर पहुँचा है और ये प्लानिंग और परिश्रम की निरंतराजाब बनी रहेगी आवशक्ते आनुसार उसमें नए रिफॉर्म होंगे और पर्फॉर्मंस के लिए पूरी तरह ताकत को लगाये जाएगा और परणाम ये होगी कि हम तीसरे नंबर पर पहुँचके रहेंगे आजनिय अद्रग जी देश का विश्वास मैं शब्दों में भी प्रगड करना चाहता हूँ और देश का विश्वास है कि दो हजार अठाइस में दो हजार अठाइस में आप जब अविश्वास प्रस्ताव लेके आएंगे तब ये देश पहले तीन में होगा ये देश का विश्वास आदेने अद्रेक जी हमारे विपश्व के मित्रों के फित्रत में ही अविश्वास भरा पड़ा है हमने लाल के लिए से स्वच्छ भारत अभियान किया लेकिन उन्होंने हमेशा अविश्वास जिताया कैसे हो सकता है तो गांदी जी भी आके गए करके कहके गए क्या हुआ स्वच्छ सता कैसे हो सकती है अब इस बात से भरही हूँ इनकी सोच है हमने मा बेटी को खुले में सोच से मुक्त करने के लिए उस मजबूरी से मुक्त होने के लिए सौचाले जैसी जरुवत पर जोर दिया और तब यह कहने क्या लाल के लिए से ऐसे भी शे बोले जाते क्या क्या ये देश की प्राथ्विक्ता होती है क्या हमने जब जंदन खाते खोलने की बात की तब भी यही बात नेरा शाय की क्या होता है जंदर खाता उनके हाथ में पैसे कहा है उनका जेब में क्या पढ़ा है क्या लेके आएंगे क्या करेंगे हमने योग की बात की हमने आयुरुवेट की बात की हमने उसको बढ़ावा देनी की बात की तो उसका भी मखोल उड़ाया गया हमने स्टार्ट अप इंडिया की चर्चा की तो उन्हों उसके लिए भी नरा सा फैलाई स्टार्ट अप तो कुछ हो इन नहीं सकता है हमने डिजेटल इंडिया की बात कही तो बड़े-बड़े विद्वान लोगों ने क्या पाशन किये हिंदुतान के लोग तो अनुपड है ह हिंदुतान के मोबाइल चलाना भी नहीं आता है हिंदुतान के लोग कहां ते डिजेटल करेंगे आज आज डिजेटल इंडिया देश आगे है हमने मेकिन इंडिया की बात कही जहां गया वहां मेकिन इंडिया का मैजा उड़ाया जहां गया वहां मेकिन इंडिया का मैजा कॉंग्रेस पार्टी और उनके दोस्तों का इत्यास रहा है कि उन्हें भारत पर बारत के सामर्थ पर कभी भी भरोसा नहीं रहा है और यह विश्वास किस पर करते थे मैं जड़ाज सदन को याद दिलाना चाहता हूं पाकिस्तान सीमा पर हमले करता था हमारे हां आए दिल आतंकवादी भेच जाता था और उसके बाद पाकिस्तान हाथ उपर करके मुकर जाता था भाग जाता था बोले हमारी तो कोई जिम्मा लेने को तयार नहीं होता था और इनका पाकिस्तान से ऐसा प्रेम था जो तुरंट पाकिस्तान की बातों पर विश्वास कर लेते थे पाकिस्तान कहता था कि आग्पंग की हमले होते रहेंगे और बात्चीट भी होती रहेगए इने यहां तक कहते है पॉरे पाकितान कह रहा है तो सही कहता होगा ये इनकी सोच लही है कश्मीर आतंगवाद की आग में दिन-राथ सुलग रहा था जलता था लेकिन कॉंग्रेस सरकार का काम कश्मीर के आम नागरी कोफर बिस्वात नहीं था बेविश्वास करते थे हुरियत पर बेविश्वास करते थे अलगवादियों के पर बेविश्वास उन लोगों पर करते थे जो पाकिस्तान का जंडा ले करके चलते थे भारत ने भारत ने आतंगवाद पर सर्जिकल स्ट्राइक किया भारत ने एर्श्ट्राइक किया इनको भारत की सेना पर भरोसा नहीं था उनको दुश्मन के दावों पर भरोसा था ये इनकी प्रहुत्य थी अध्यक्स महुद है आज दुनिया में कोई भी भारत के लिए अब सब्द बोलता है तो इन्हें उस पर तुरंट विश्वात हो जाता है तुरंट उसको कैच कर लेते हैं ऐसा मेगनेटिक पावर है कि भारत खिलाब हर चीजे वो तुरंट पकड़ लेते हैं जैसे कोई विदेशी एजनसी कहती है कि भुखमरी का सामना कर रहा कोई कई देश भारत से बैतर है ऐसा जूठी बात आएगी तो भी पकड़ लेते हैं और हिंदुस्तान में प्रचार करना शुरू कर देए प्रेस कोंपरत कर देते हैं भारत को बदनाम करने में क्या मजा आता है दुनिया में कोई भी ऐसी बेतु की बातों को मिट्टी के धेले जिसी जिसी ये मतना हो ऐसी बातों को तवज्जु देना ये कॉंग्रेस की फित्रत रही है और तुरंट उसका भारत में एंप्लिफाय करना प्रचार करना पूरी कोई सिट्रिम लग जाती है कोरोना में के माहमारी आई भारत के भाईग्याविकों ने Mane in India वेक्सिल बढाया उन्हें भारत के वेक्सिल पर भरोसा नहीं उनको भारत के वेक्सिन पर भरोसा नहीं विज़ेशी बेक्सिल पर भरोसा ये इनकी सोच रही आदनि अत्रग जी बेश के कोटी कोटी नागरी को ने भारत के वैक्सिन पर विश्वाद जताया इनको भारत के सामर्ते पर विश्वाद नहीं है इनको भारत के लोगों पर विश्वाद नहीं है लेकिन इस सदन को मैं बताना चाहता हूँ इस देश का भी भारत के लोगों का कॉंग्रेस के प्रती मार दिया गया है वर्दा वस्ता पेंशन बंद कर दी गई आजादी के 75 साल पूरे होने पर मेरी माठी मेरा देश अभियान के तहट जुझरू के 336 गाम पंचायतों में शहीदों और सुतंतरता सैनानियों की यादों को चीरिस्थाई बनाने को लेकर ग्राम पंचायतों में उनके नाम की श्रीला पंटिका लगाई जा रही है मोदी आज लोग सबा में जवाब देंगे करीब चार बजे अविश्वास पस्ताप पर प्रधान मंत्री बोलेंगे बुद्वार को ग्रे मंत्री आमिशाने विपक्ष पर निशाना साधा था मोदी 12 अगस्त को MP के सागर दोरे पर रहेंगे पिम के दोरे को लेकर सीम शिवरासिंग चोहान आज कारेकरम स्थल का जाज़ा लेंगे पिम डेड़ हजार करोड की सर्फों का भूमी पूजन करेंगे कॉंगरिस नेता मदुसूदन मिस्त्री जैपूर के दोरे पर हैं यहां मदुसूदन मिस्त्री पार्टी नेताओं कारेकरताओं से मुलाकात करेंगे कल बैठ़क भी लेंगे सेम गेलो ता जिंद्रा गांदिय स्मार्टफोन यूजना का शुबार्ब करने जारें पहले चरण में 40 लाक मैलाओं को स्मार्टफोन मिलेंगे प्रदेश भर के ब्लॉक मुख्याले पर श्रीवित का आयज़न होगा राज़दानी जैपुर में नर्सेज ने हला बोला नर्सों ने ग्यारा सुत्रे मांगों को लेकर प्रदेशन किया इसके साथ ही समाधान ना होने पर आंदोलन की चेतावनी दी गाजस्तान में एडी ने बहुत चर्चि डियो आएटी मामले में कारवाई की एडी ने डियो आएटी अधिकारी वेद्प्रकाश यादव को गिरफतार किया अलमारी में सो नार करोडों के नगदी रखने का आरूप हिस्ट्री शीटर निरंजन मीना मौत मामले में ग्रामिनों ने मेंदीपूर बालाजी थाने के बाहर टेंट लगा कर धरना दी अम्रतकों के परिजनों ने प्रशासिन को चितावनी दी है और हत्या के आरूपियों को गिरफतार करने की मानकी गाजिस्तान प्रीमियर लीग टी-20 के लिए खिलाडियों के निलामी आज होगी निलामी में सबी छे टीमों के फ्रेंचाइजी ओनर मौजूद रहेंगे तमिलाडू में सूपरस्टार अजनी गात के प्रशन्सकों ने उनके फिल्म जेलर के रिलीज पर चर्ने के सिनिमा घरों के बाहर जश्ट मनाया उत्राखिंट के ढालवाला और खरा इलाकों में लगातार बरसात के कारण जल फराव हुआ उन्हें आखरी बार 1988 में जित मिली थी 35 वर्षों से त्रिपूरा के लोग कॉंग्रेस को कह रहे हैं कॉंग्रेस कॉंग्रेस उन्हें कॉंग्रेस को आखरी बार नाइन्टी नाइन फाई में जीत नसीब हुई थी यानि उन्हें उन्हें भी 28 वर्षों से कॉंग्रेस को एकी जवाब दे रहा है उन्हें कॉंग्रेस लागा लेंड में लिख सभा की अन्मति हो तो सभा की कारवाई इस विशे की समाप्तिक तक बढ़ाई जाती है माने सदेश्यन मैंने पहले भी आगरे किया था कि नारे बाजी नहीं करेंगे आप सबने सहमति दी थी नारे बाजी निकरेंगे नहीं इधर से करेंगे ना उधर से करेंगे निकरेंगे दोना तरस नारे बाजी दो इधर से भी निकरेंगे उधर से नारे बाजी प्लीज आपने खुदने